तो दोस्तो एक नई वीडियो में आप सभी का बगत दोस्तों अगर आप लोग Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max डिवाइस को यूज करते हैं आपके डिवाइस में MIUI 13 और Android 12 अपडेट आने के बाद में काफी डे सारे बक्स देखने को मिलते हैं लाइक आप लोगों का जो डिवाइस है आटो रिस्टार्ट हो जाता है आटो रिबूट हो जाता है हमारी यूट्यूब चनल पर काफी जादा कॉमेंट आ रहे थे कि इस प्रॉबलम को कैसे सॉल्व करें हमारे Redmi Note 10 Pro और Pro Max डिवाइस में तो इस प्रॉबलम को फिक्स करने के लिए आप लोगों को सिंपली अपने डिवाइस को एक बार डाटा को बैक अप करने के बाद में फैक्टरी रिसेट करना जिससे आपके डिवाइस की आटो रिबूट आटो रिस्टार्ट का जो प्रॉबलम हो 100% फिक्स हो जाएगा अगर आपके डिवाइस का प्रॉबलम इस ट्रिक से फिक्स हो गया है तो इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओल पे प्रस करना मत भूलिएगा